तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे जून 2024 एग्जाम के लिए जो असाइनमेंट जमा करने की Last Date है 31 मार्च 2024, इसको और आगे Extend किया जाएगा या फिर नहीं। अगर Extend किया भी जाता है तो कितना Extend किया जाएगा और इसका जो ऑफिशियल अपडेट रहता है वो कब तक आ जाएगा। तो वीडियो को पूरा देखिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट और नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि सभी अपडेट आपको मिलते रहे। सबसे पहले IGNOU में क्या होता है कि आप जितने भी सब्जेक्ट का एग्जाम देना चाहते हैं पहले आपको उनका असाइनमेंट बना करके सबमिट करना होता है। अगर आपने असाइनमेंट को बना लिया तो इसको आप Last Date से पहले सबमिट कर सकते हैं। अगर असाइनमेंट बनाने में कोई भी आपको प्रॉब्लम आ रहा है, जैसे कि असाइनमेंट का आंसर आपको नहीं मिल रहा है, तो आप क्या कर सकते हैं कि इस व्हाट्सएप नंबर पर हमारे टीम से कॉन्टेक्ट कर सकते हैं और जो असाइनमेंट का आंसर है वो आप कम दामों में पीडीएफ फॉर्मेट में खरीद सकते हैं। ये जो व्हाट्सएप नंबर है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे रखा है। और अब बात करते हैं कि असाइनमेंट जमा करने की जो Last Date है जून 2024 एग्जाम के लिए 31 मार्च 2024, इसको और आगे Extend किया जाएगा या फिर नहीं। तो सबसे पहले तो आप इतना कंफर्म हो जाइए कि अभी जून 2024 एग्जाम के लिए असाइनमेंट जमा करने की Last Date है 31 मार्च 2024। अगर आपका असाइनमेंट बन चुका है तो इसको आप सबमिट कर सकते हैं। आपका असाइनमेंट ऑनलाइन जमा होगा या फिर ऑफलाइन, तो इसका जो इन्फॉर्मेशन है वो आप इस वाले पोस्ट पर आकर के चेक कर सकते हैं। यहाँ पर आपको सभी रीजनल सेंटर का इंफॉर्मेशन मिल जाएगा। अगर यहाँ पर ऑफलाइन सबमिट करने के लिए बताया गया है तो जो आपका स्टडी सेंटर है वहां पर जाकर के आप सबमिट करवा सकते हैं। अगर ऑनलाइन दिया गया है तो आप ऑनलाइन भी सबमिट कर सकते हैं। यहाँ पर जितने भी रीजनल सेंटर है जो असाइनमेंट को ऑनलाइन मोड में सबमिट लेने वाले हैं उनका लिंक मैंने यहाँ पर अपडेट कर रखा है। और अगर आपके रीजनल सेंटर की तरफ से असाइनमेंट सबमिशन का कोई भी मोड आपको नहीं बताया गया है तो जो आपका स्टडी सेंटर है डायरेक्ट आप वहीं पर चले जाइए और अपना असाइनमेंट ऑफलाइन मोड में सबमिट करवा दीजिए। और अब बात करते हैं कि जो Last Date है इसके बारे में, तो अभी Last Date है 31 मार्च 2024, लेकिन इसको Extend किया जाएगा। वहीं बात करें कितना Extend किया जाएगा तो इसको जो है 30 अप्रैल तक Extend किया जाएगा। और बात करें कि जो एक्सटेंशन का नोटिफिकेशन है वो कब आएगा, तो Last Date है 31 मार्च, तो इसके बाद जो अपडेट है वो आएगा, यानी कि 1 अप्रैल को ज्यादातर चांस है कि जो असाइनमेंट सबमिशन का Last Date Extend होगा इसका ऑफिशियल अपडेट 1 अप्रैल को ही आ जाएगा, वो भी 10 बजे के बाद। जब इसका अपडेट आ जाएगा तो मैं आपको दूसरे वीडियो के माध्यम से बता दूंगा। तो उसके लिए आप करना यह कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन करके रखना, ताकि जैसे ही मैं नया वीडियो डालूं आपको तुरंत से नोटिफिकेशन मिल जाए। और वहीं बात करें कि जो Last Date है इसको क्यों Extend किया जाएगा तो वो भी आप समझ लीजिए। तो सबसे पहले जिन्होंने भी IGNOU में एडमिशन लिया है जनवरी 2024 सेशन में, जिनका सेमेस्टर बेस्ड प्रोग्राम है जैसे कि बीसीए, एमसीए, MBA और जिनका छह महीने का सर्टिफिकेट का कोर्स है जैसे कि C L I S C D M, तो उन सभी स्टूडेंट्स को क्या है कि अभी जून 2024 सेशन में एग्जाम देना होगा और आपको असाइनमेंट भी बना करके सबमिट करना होगा। और ऐसे काफी सारे स्टूडेंट हैं जिनका अभी एडमिशन कंफर्म नहीं हुआ है और जिनका एडमिशन कंफर्म हो चुका है उन्हें स्टडी मटेरियल यानी कि किताबें नहीं दिया गया है, तो इसीलिए जो Last Date है इसको Extend किया जाएगा। आपको समय से पहले किताबें दिया जाएगा और किताब मिलने के बाद आपको पढ़ने के लिए और असाइनमेंट बनाने के लिए भी समय दिया जाएगा। तो एक सबसे बड़ा रीजन यही है कि इसी वजह से जो असाइनमेंट का Last Date है इसको Extend किया जाएगा। दूसरा क्या है कि ऐसे काफी सारे असाइनमेंट के क्वेश्चन पेपर है जिन्हें अभी तक अपडेट नहीं किया गया है, तो इसलिए भी जो असाइनमेंट सबमिशन का Last Date है इसको Extend किया जाएगा 30 अप्रैल तक। और जैसा कि मैंने आपको बताया ऐसे काफी सारे रीजनल सेंटर है जिन्होंने असाइनमेंट सबमिशन का मोड नहीं बताया कि उनके तरफ से जो असाइनमेंट है वो ऑनलाइन मोड में सबमिट होने वाली है या फिर ऑफलाइन मोड में। तो एक ये भी वजह है जिसके वजह से जो असाइनमेंट सबमिशन का Last Date है इसको Extend किया जाएगा। तो असाइनमेंट को बनाने में आप जल्दबाजी मत कीजिए, जो Last Date है इसको Extend किया जाएगा। आप जितना अच्छा असाइनमेंट बनाएंगे उतने अच्छे आपको नंबर दिए जाएंगे। जो असाइनमेंट का नंबर रहता है वो आपके ओवरऑल परसेंटेज को इंक्रीज करने में काफी मदद करता है। इसका जो नंबर है वो फाइनल में आपका ऐड होता है। तो आपका असाइनमेंट नहीं बना है तो इसको आप तसल्लीपूर्वक बना सकते हैं और मार्च अप्रैल में सबमिट कर सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट इंस्टेंटली पाने के लिए आप हमारे Telegram Channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक मैंने नीचे दे रखा है। साथ ही में आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।